Hello friends, programming skill develop करने के लिए जो सीरीज़ हम देख रहे हैं, आज हम उसमें एक प्रोग्राम देखेंगे, printing first n even natural numbers using loop in C language. इसका मतलब हम लोग यूज़र से एक नंबर एंटर करवाएंगे जिससे हमें पता चलेगा एन की वैल्यू, और हमें n even natural numbers print कराने। तो देखिए, कई बार स्टूडेंट्स को ये डाउट होता है कि हमें समझ में नहीं आता कहाँ से प्रोग्रामिंग स्टार्ट करनी चाहिए, क्लिक नहीं करता है, कैसे प्रोग्राम बनाना है। तो प्रोग्राम बनाने के लिए पहली स्टेप है कि प्रॉब्लम को सही से समझना, हमें क्या बोला जा रहा है। Write a program to print first and even natural numbers using loop in C language. तो इस प्रोग्राम में सबसे पहली स्टेप आपको जो करनी चाहिए वो ये कि आप आउटपुट स्क्रीन को इमेजिन करिए कि एक यूज़र जब आपके इस प्रोग्राम को यूज़ करेगा तो उसको सबसे पहले स्क्रीन पे क्या दिखना चाहिए। तो हमें इवन natural numbers प्रिंट कराने, हमें कुछ प्रिंट कराना है। क्या प्रिंट कराना है? Even numbers. इवन नंबर्स कितने प्रिंट कराने हैं? पहले n, first n, first n even numbers. तो शुरुआत के n इवन नंबर्स प्रिंट कराने, n क्या है? n तो यूजर से हमें पूछना पड़ेगा। समझ लीजिए कि यूजर ने n की वैल्यू कुछ एंटर करी है। फॉर एग्जांपल, हमने यूजर से n की वैल्यू एंटर करने को कहा, यूजर ने एंटर किया 5। इसका मतलब है first 5 even natural numbers. अब फर्स्ट 5 इवन natural numbers कौन से होते हैं? तो आउटपुट स्क्रीन पे आना चाहिए 2, 4, 6, 8, 10, क्योंकि पहले 5 इवन natural numbers ये हैं। अगर यूजर ने एंटर किया होता, सपोज करिए n इक्वल्स टू 6, तो आउटपुट स्क्रीन पे आता 2, 4, 6, 8, 10, 12, क्योंकि ये पहले 6 इवन natural numbers. अब इसको गलत इंटरप्रेट भी कर लेते हैं कई लोग। जैसे n की वैल्यू 5 है तो कई लोग सोचते हैं कि 5 से छोटे सारे इवन natural numbers प्रिंट करने हैं, यानी 2 और 4, या 6 एंटर किया है तो 2, 4, 6 प्रिंट होगा। ऐसा नहीं है, क्वेश्चन में लिखा है n नंबर्स प्रिंट करने और वो नंबर्स इवन होने चाहिए। ठीक है, अब प्रॉपरली सोचें, स्क्रीन आपको दिखती है, यूजर सबसे पहले उसमें क्या देखता है? एक मैसेज। मैसेज में लिखा रहता है एंटर अ नंबर। ठीक है, इस मैसेज से यूजर को पता चलेगा कि उसे एक नंबर एंटर करना है। हम और स्पेसिफिकली बोल सकते हैं एंटर अ natural नंबर।
अब इस तरीके का मैसेज देखकर यूज़र कोई नंबर एंटर करेगा। फॉर एग्जांपल उसने नंबर एंटर किया फाइव, जैसे एंटर किया कर्सर न्यू लाइन पे आ गया। और फिर क्या होना चाहिए, यूज़र ने फाइव एंटर किया है तो पाँच इवन नंबर्स यहाँ प्रिंट हो जाने चाहिए, टू फोर सिक्स एट टेन। तो ये मैंने एक सैंपल आउटपुट बताया आपको कि फाइव एंटर होगा तो क्या आउटपुट आएगा। आइए अब इस प्रोग्राम को हम बना के देखते हैं किस तरीके से बनेगा ये। बहुत ही सिंपल कोड है, इसमें मैं कोड ब्लॉक्स में कोडिंग कर रहा हूँ। यहाँ पे मैंने टेस्ट वन डॉट सी नाम से एक फाइल बनाई हुई है, इसके अंदर मैंने लिखा इंट मेन या सिंपली मेन भी लिख सकते हैं, और इसके अंदर मैं कोडिंग कर रहा हूँ। सबसे पहले तो मुझे प्रिंटफ लिखना है, ठीक है, क्योंकि मुझे यूज़र से एक नंबर लेना है। तो मुझे क्या स्क्रीन पे मैसेज दिखाना है, जो अभी हमने तय किया था कि हम क्या मैसेज दिखाएंगे। हमने तय किया था कि हम दिखाएंगे एंटर अ नंबर। अच्छा, ऐसा प्रिंट कराने के लिए आपको प्रिंटफ के अंदर लिखना पड़ेगा एंटर अ नंबर। ये हमने लिख लिया। अब यूज़र नंबर एंटर करेगा, तो हमने कहा कि ठीक है, नंबर एंटर करने के लिए इनपुट इंस्ट्रक्शन चाहिए होती है, यानी स्कैनएफ। तो हमें लिखना होगा स्कैनएफ। स्कैनएफ में हमने लिखा परसेंट डी, हमने लगाया एड्रेस ऑफ, लेकिन वेरिएबल का नाम क्या लिखें, वेरिएबल तो हमने बनाया नहीं। तो ठीक है, हमें समझ में आया कि यहाँ एक वेरिएबल भी बनाना चाहिए, तो मैंने एक वेरिएबल बना लिया एन नाम का। तो यूज़र ने जो नंबर एंटर किया वो किस में चला जाएगा, एन वेरिएबल में। देन एन में वैल्यू आ चुकी है। सपोज करिए यूज़र ने फाइव एंटर किया है, तो एन की वैल्यू क्या है, फाइव। तो मुझे क्या प्रिंट कराना है, टू फोर सिक्स एट टेन, मतलब पांच नंबर्स, मतलब पांच बार कुछ प्रिंट कराना है। यानी मुझे जो प्रिंट कराना है वो तो प्रिंटफ से प्रिंट होगा, ठीक है, लेकिन ये प्रिंटफ कितनी बार चलना चाहिए, ये प्रिंटफ चलना चाहिए एन टाइम्स। अब एन की वैल्यू फाइव है तो पांच बार, नहीं तो एन टाइम्स। तो मैं यहाँ पर ये करली ब्रैकेट लगा देता हूँ, करली ब्रैकेट के अंदर मैंने प्रिंटफ लिखा हुआ है, और इस लाइन को मुझे करना होगा रिपीट, ठीक है, कितनी बार, एन टाइम्स। तो मैं एक लूप चला लेता हूँ, कौन सा लूप ले लें, और लूप को कंट्रोल करने के लिए एक वेरिएबल भी बना लेता हूँ, लेट से आई। तो कंडीशन क्या होगी, सबसे पहले लिखेंगे आई की वैल्यू वन से स्टार्ट करें, i less than equal to n, i plus plus. जरा बताइए कि ये लूप कितनी बार चलेगा, ये लूप चलेगा एन टाइम्स, और यही तो हम चाह रहे थे, एन नंबर्स प्रिंट कराने ना। एन की वैल्यू यूजर ने अगर फाइव एंटर करी है तो हम चाहते हैं पांच बार ये प्रिंट एफ चले, तो लूप को पांच बार तक चलाना होगा, वन से लेके फाइव तक। अगर एन की वैल्यू यूजर सिक्स एंटर करता है तो छः बार चलेगा लूप। तो ये लूप हर बार जब चलेगा तो क्या प्रिंट करेगा, एक इवन नंबर जो हर बार बढ़ता जाएगा। तो सबसे पहले जो इवन नंबर प्रिंट होगा, मैं परसेंट डी लगा रहा हूँ, सबसे पहले जो इवन नंबर प्रिंट होगा वो कौन सा होगा? तो सबसे पहले मुझे टू प्रिंट कराना है। ओके, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि आई की वैल्यू, आई की वैल्यू शुरुआत में है वन, फिर होगी टू, थ्री, फोर, फाइव, है ना। अगर n कितना है, n हमने माना है फाइव, तो लूप कितनी बार चलेगा? पाँच बार। तो जब लूप पाँच बार चलेगा तो पहली बार जब आप इस लूप के अंदर आओगे तो आई इस समय कितना है? वन। दूसरी बार जब इसके अंदर आओगे तो आई कितना हो जाएगा? टू। तो शुरुआत में जब आई वन है तो आप क्या चाहते हो, स्क्रीन पे प्रिंट हो जाए टू, और जब आई की वैल्यू टू हो, दूसरी बार प्रिंट एफ चले तो स्क्रीन पे प्रिंट हो जाए फोर, जब आई की वैल्यू थ्री हो तो स्क्रीन पे प्रिंट हो जाए सिक्स, जब आई की वैल्यू फोर हो तो स्क्रीन पे प्रिंट हो जाए एट, और जब आई की वैल्यू फाइव हो तो स्क्रीन पे प्रिंट हो जाए टेन। ऐसा हम चाहते हैं। आपको नहीं लगता है ये आई का ही दुगना है? यस, मतलब इसको हम क्या लिख सकते हैं? टू इंटू आई। तो टू इंटू आई की वैल्यू हो जाएगी हमारा आउटपुट। तो हमें सिर्फ क्या लिखना है प्रिंट एफ में? टू इंटू आई। लेकिन ऑब्वियसली टू इंटू आई की वैल्यू प्रिंट करा रहे हैं तो परसेंट डी की जगह प्रिंट करा रहे हैं, तो हम लिखेंगे टू इंटू आई। ये हमारा लूप एंड हो गया और ये हमारा प्रोग्राम भी एंड हो गया। अगर कोई गलती नहीं है, मुझे तो नहीं दिख रही, हो सकता है आपको दिख रही हो, आ, कोई गलती नहीं है, सीधे हमारा आउटपुट आ रहा है। एंटर अ नंबर, जैसे मैंने फाइव एंटर किया तो आउटपुट क्या आ रहा है? टू फोर सिक्स एट टेन, बिल्कुल यही चाहते थे। एक बार और रन करते हैं इसको, इस बार शायद कुछ अलग हम एंटर करें। इधर मैं एंटर कर देता हूँ ट्वेल्व, मतलब बारह नंबर्स प्रिंट होने चाहिए। यस, टू से लेके ट्वेंटी फोर तक प्रिंट हो रहे हैं। तो first N even natural numbers इसमें प्रिंट हो रहे हैं। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे Like करिए, और यदि आपको लगता है इस तरह के और वीडियोस देखने में आप इंटरेस्टेड हैं तो आप इस चैनल को भी SCBRIBE करिए। आप मेरी साइट को ज़रूर देखें, मेरी वेबसाइट है W W W dot MySirg dot com. इसमें C, C plus plus, Java, P H P, data structure, D B M S, programming exercise, campus preparation, इन सबके वीडियोज़ हैं। और डेली दो वीडियोज़ आज की कंडीशन में मैं अपलोड कर रहा हूँ, आज के डेट में जब ये वीडियो लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है। आगे चल के मेरी कोशिश रहेगी कि मैं और ज़्यादा number of videos per day upload कर सकूं। तो डेली इतना कंटेंट हो रहा है कि आप रोज़ भी अगर इस साइट को देखेंगे तो आपको कुछ ना कुछ तो नया मिलेगा ही। इसके अलावा भी कुछ और यूज़फुल कंटेंट मैं इस साइट पे समय समय पे अपलोड करता रहूँगा, तो ये साइट आपके लिए यूज़फुल है। अगर आपको वाकई में अच्छा लग रहा है तो हम एक मिशन पे हैं। मिशन ये है मेरा कि फ्री में हर व्यक्ति को एजुकेशन मिले, यानी एजुकेशन का एक समान अधिकार होना चाहिए हमारे देश में। हर किसी को बराबर मौका मिलना चाहिए, चाहे वो अमीर हो या गरीब हो, चाहे उसे इंग्लिश अच्छे से आती हो या नहीं आती हो, सबको एजुकेशन मिले। और इसी सोच के साथ मैंने ये वीडियो सीरीज़ स्टार्ट की है। तो यदि आपको लगता है कि ये बहुत काम के हो सकते हैं कई लोगों के, तो प्लीज़ इसको अपने फेसबुक वॉल पे शेयर करिए, जितने ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकते हैं तो पहुंचाइए और एक बदलाव लाने की हम शुरुआत करें। Thank you.